हेलो गाइस, कैसे हो? फाइनली Chandrayaan 3 ने सक्सेसफुली मून के ऊपर लैंडिंग करके हिस्ट्री क्रिएट की है और इंडिया फोर्थ कंट्री बन चुका है मून के ऊपर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाली। और इसके साथ इंडिया फर्स्ट कंट्री बन चुका है मून के साउथ पोलर रीजन में सॉफ्ट लैंडिंग करके। वेल, आज हम इस वीडियो में देखेंगे ISRO के सभी रॉकेट के हिस्ट्री के बारे में। Then let's see. Well, ISRO के बारे में बात करें तो ISRO बाकी कॉम्पिटिटर्स से बहुत ही कम बजट में अपने मिशंस को लॉन्च करता है। आप ISRO के बजट को नासा के बजट से कंपेयर करें तो नासा का मंथली बजट रहता है उतना ISRO का एनुअल बजट रहता है। फिर भी ISRO कम बजट में बहुत सारे रॉकेट्स लॉन्च कर रहा है। इसके पीछे का राज ISRO की टेक्नोलॉजी है जो वो अपने रॉकेट्स में यूज कर रहे हैं। और यही नहीं, ISRO का budget Chinese and Russian space agency से भी बहुत कम रहता है। और कमर्शियल मार्केट में pslv रॉकेट के जरिए ISRO बहुत सारे सक्सेसफुल मिशंस को लॉन्च कर रहा है। और यही pslv रॉकेट जिसने ISRO को पूरे वर्ल्ड में अपनी पहचान बनाने में मदद की है। इस pslv रॉकेट के बारे में हम इस वीडियो में आगे देखेंगे। वेल, रॉकेट डिजाइन की बात करें तो ISRO के पास बहुत सारे डोमेस्टिक हार्डवेयर है और ISRO के बहुत सारे रॉकेट्स में यही लार्ज सॉलिड बूस्टर्स को यूज करते हैं। और ये टेक्नोलॉजी ISRO ने खुद डेवलप की है। और ऐसे ही सॉलिड बूस्टर रॉकेट्स सिर्फ नासा और यूरोपियन स्पेस एजेंसी बना रही है आज के टाइम। वेल, ISRO में जो मेन रॉकेट इंजन यूज होते हैं in terms of liquid fuel, जो है विकास इंजन, ये इंडियन बिल्ड वर्जन है यूरोपियन विकिन इंजन का, जिसको फेमस साइंटिस्ट नंबी नारायण ने बनाया है। और इसके ऊपर बहुत ही अच्छी मूवी भी बनाई है रॉकेटरी। इस मूवी में आपको बहुत सारी चीजें जानने को मिलेंगी। वेल, ये विकास और Viking engine UDMH and dinitrogen tetroxide with water के साथ थर्ड टैंक में यूज किया जाता है, गैस को कूल रखने के लिए जो एग्जॉस्ट से जनरेट होता है। और ISRO ने वाइकिंग इंजन टेक्नोलॉजी के ऊपर इस विकास इंजन को बनाया है। और इस विकास इंजन में ISRO ने और भी अपग्रेडेशन किए हैं। इससे विकास इंजन में बहुत सारे इंप्रूवमेंट हुए हैं परफॉर्मेंस में। इसके साथ ISRO ने completely domestic hydrogen oxygen upper stage engine को बनाया है। नाइन्टीज के टाइम यही टेक्नोलॉजी हाइड्रोजन ऑक्सीजन इंजन्स की रशिया से लेने की प्लानिंग कर ली थी ISRO ने, बट कुछ पॉलिटिक प्रॉब्लम के चलते ये डील नहीं हो पाई थी और ISRO उस इंजन्स को सिर्फ बाय कर सकता था। बट इन 1994 में ISRO ने ये टेक्नोलॉजी अपने आप ही डेवलप कर ली। C E seven point five and C E twenty ये दो हाइड्रोजन ऑक्सीजन इंजन्स बहुत ज़्यादा कैपेबल थे परफॉर्मेंस में। और उसके पीछे गए तो ISRO की शुरुआत 1960s में ही हुई थी, जिसको विक्रम साराभाई ने शुरू किया था, जिन्हें हम father of the Indian space programme से जानते हैं।
19 अप्रैल 1975 में इंडिया ने अपनी पहली satellite को लॉन्च किया, जिसे हम Aryabhata से जानते हैं। इसे बेसिकली एक्सरे एक्सपेरिमेंट स्टडी के लिए लॉन्च किया था और ये है इसका डिजाइन। और इंडिया के इस पहले satellite को सोवियत यूनियन के रॉकेट से लॉन्च किया गया था और ये satellite कंप्लीटली इंडिया में ही डिजाइन एंड फैब्रिकेट हुआ था, जिसको सोवियत कॉस्मोस 3M rocket के जरिए लॉन्च किया था। और ये एक ग्लोरियस सक्सेस था इंडिया के स्पेस प्रोग्राम के लिए। और उसके बाद इंडिया ने बहुत जल्द ही अपना खुद का रॉकेट डेवलप कर लिया। rocket launch के लिए इंडिया दूसरे कंट्रीज के ऊपर रिलाई नहीं होना चाहता था, इसीलिए इंडिया को अपना खुद का रॉकेट बनाना पड़ा था। और इसरो ने जो पहला रॉकेट बनाया था उसका नाम है SLV, जिसका फुल फॉर्म है satellite launch vehicle. SLV A all solid four stage rocket था। इस SLV rocket का वेट 17 टन और हाइट 22 मीटर थी और ये रॉकेट 40 किलो पेलोड को ऑर्बिट में लॉन्च करने की कैपेबिलिटीज रखता था। और इसका वेरी फर्स्ट लॉन्च हुआ था अगस्त 1979 में, जिसे अर्थ के लोअर ऑर्बिट में लॉन्च किया गया था। और ये रॉकेट सेकेंड स्टेज तक सक्सेसफुली काम कर रहा था, बट उसके बाद आउट ऑफ कंट्रोल होके बे ऑफ बंगाल में क्रैश हो गया। वन ईयर लेटर इसरो ने जो भी प्रॉब्लम्स थे SLV में उनको फिक्स किया और नेक्स्ट satellite को लॉन्च किया, जिसका नाम था रोहिणी। इसे लो अर्थ ऑर्बिट में लॉन्च किया गया था और डोमेस्टिकली ये लॉन्च सक्सेसफुल रहा। और उस टाइम अब्दुल कलाम सर ये इस प्रोग्राम के पीछे काम कर रहे थे और वो आगे जाके इंडिया के प्रेसिडेंट भी बने। उसके बाद इसरो ने aslv को बनाया, जो कि था augmented satellite launch vehicle. Well basically ISRO ने सेम रॉकेट को लिया था, बट उन्होंने फर्स्ट स्टेज को स्ट्रैप करके aslv rocket के दोनों साइड की तरफ लगाया था और लॉन्च के टाइम इस साइड के दो बूस्टर्स रॉकेट को लिफ्ट ऑफ करने में मदद करते थे और इन्हें कोर में यूज करके ऑर्बिट में लॉन्च कर दिया जाता था। बट ये इसरो का aslv बहुत ज्यादा सक्सेसफुल नहीं रहा। इस रॉकेट के पहले दो लॉन्च फेल रहे थे और इसरो का ये रॉकेट एक बैड डिजाइन की वजह से फेल हुआ। बाय द एंड ऑफ 1994 में उनको इस रॉकेट से बहुत ही कम सक्सेस मिली थी। इस aslv प्रोग्राम को बंद करना पड़ा बिकॉज 1993 में इंडिया ने pslv पोलर satellite vehicle इसको बनाना शुरू किया था और ये रॉकेट पहले के दोनों रॉकेट से बहुत बड़ा था और यही pslv rocket India के लिए आगे जाके बहुत सारे मिशंस में बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला था। एंड pslv ये इंडिया का थर्ड जनरेशन रॉकेट है और इस रॉकेट की हाइट 44 मीटर और वेट था 320 टन्स। और इस pslv rockets में बहुत सारे वेरिएंट्स थे like PSLV CA, PSLV XL, PSLV HP and PSLV 3S etcetera. और इस रॉकेट की पेलोड कैपेसिटी थी 3.8 टन्स, जो ये रॉकेट लो अर्थ ऑर्बिट के लिए बना था और इसे ऑलमोस्ट 53 टाइम्स लॉन्च किया गया था और इसमें बहुत सारे लॉन्च सक्सेसफुल थे और बहुत ही कम फेल्योर थे। इस pslv rocket में फर्स्ट स्टेज में स्ट्रेप ऑन बूस्टर्स लगाए गए हैं और इस pslv rockets में इसरो ने बहुत सारे अपग्रेडेशन किए हैं और यही pslv के जरिए इंडिया ने चंद्रयान वन मिशन और मार्स यानी मंगल मिशन को भी इसी रॉकेट के थ्रू लॉन्च किया है, जो कि हिस्टोरिकली सक्सेसफुल मिशन रहे थे इसरो के लिए। और एक टाइम pslv ने एक ही टाइम पे बहुत सारे satellite को लॉन्च करने का रिकॉर्ड भी अपने नाम किया था, जो आगे जाके स्पेसएक्स ने ब्रेक किया। अराउंड 104 satellite इसरो ने एक ही टाइम इस रॉकेट के थ्रू लॉन्च किए थे, इसीलिए pslv ये इंडिया के लिए सबसे बड़ा अचीवमेंट रहा है अब तक। और जो नेक्स्ट स्टेप था इंडिया के रॉकेट हिस्ट्री में वो है gslv। इसका फुल फॉर्म है जियो स्टेशनरी लॉन्च व्हीकल और इसे डिजाइन किया गया है पेलोड्स को जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में लॉन्च करने के लिए। और इस जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में लॉन्च करने के लिए रॉकेट बहुत पावरफुल होना चाहिए और इसीलिए इसरो ने इस gslv में थर्ड स्टेज में hydrogen and oxygen technology use की है, बट उसके नीचे सेकेंड स्टेज में इसमें सिमिलर pslv स्टेज की डिजाइन यूज की है। और इस एंटायर रॉकेट की टेक्नोलॉजी इंडिया ने खुद डेवलप की है। और जो gslv मार्क वन है इसमें इसरो रशियन बिल्ट इंजन को यूज कर रहा है और अब तक इसरो ने gslv के सिक्स लॉन्च किए हैं और ये प्रोग्राम अब तक कम्प्लीटली सक्सेसफुल नहीं है बिकॉज gslv में two failure and two partial failure and two successful launch हुए हैं। और gslv मार्क टू में इसरो ने रशियन बिल्ट इंजन यूज करने के बजाय खुद ही इंजन को डेवलप करके अपने थर्ड स्टेज के लिए यूज कर रहा है, जो कि है C E seven point five engine. और इसरो ने gslv मार्क टू के साथ एट लॉन्चेस किए हैं, उसमें से टू फेल्यूर रहे हैं और बाकी के सक्सेसफुल। और अब इसरो gslv मार्क थ्री के ऊपर काम कर रहा है और ये completely mark one and mark two से अनरिलेटेड है। gslv मार्क थ्री के लिए इसरो ने पहले से भी लार्ज बूस्टर्स को एस टू हंड्रेड को बनाया है, two hundred means two hundred tons. और इन लार्ज बूस्टर्स के लिए इसरो ने मूविंग नोजल को भी डेवलप किया है और ये बूस्टर्स विकास इंजन के साथ पेयर करके gslv मार्क थ्री में यूज किए जाते हैं। और अपर स्टेज के लिए सी ट्वेंटी इंजन को gslv मार्क थ्री इंजन में यूज किया जाता है। और gslv मार्क थ्री रॉकेट के जरिए लोअर स्टेशनरी ऑर्बिट में टेन टन्स कैपेसिटी वाले पेलोड्स को भेज सकते हैं and four tons in geostationary orbit में। और gslv मार्क थ्री ये रॉकेट चंद्रयान टू के लिए भी यूज किया गया था और हाल ही में हुआ Chandrayaan 3 ये मिशन भी इसी रॉकेट के थ्रू लॉन्च किया गया था। और Chandrayaan 3 के ऊपर मैंने अलग से एक वीडियो बनाया है, ये वीडियो भी आप देख सकते हैं, इसका लिंक पिन कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में है। एंड इसके बाद इसरो का नेक्स्ट मिशन aditya l1 ये इसी वीक में लॉन्च होने वाला है टू सितंबर को। और इसरो का और एक बिग मिशन गगनयान 2025 में लॉन्च होने वाला है और उस मिशन में इसरो का gslv मार्क थ्री ये रॉकेट यूज किया जाएगा, जो कि ये मिशन इंडियन एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस में भेजने के लिए प्लान किया है।
और G S L V mark three में फ्यूचर में और भी इम्प्रूवमेंट किए जाने वाले हैं by replacing core with semi cryogenic engine. ये डिजाइन किया गया है टू मेक क्लीनर रॉकेट्स और ये अभी डेवलपमेंट में है और इस इंजन का नाम है S C E two hundred. S C E stand for semi cryogenic engine. यही थे जो इसरो ने अब तक जो रॉकेट्स बनाए हैं। और आज के टाइम इसरो के G S L V mark two and mark three and P S L V ये रॉकेट्स अभी भी ऑपरेशनल है। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कर देना और भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। Thanks for watching, see you around.